स्टूडेंट्स, मैं विजय सिंह आप सभी लोगों का Jeena Seekho प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूँ। स्टूडेंट्स, आज आप लोगों ने जैसे कि अभी ये पिक देख ली होगी जो इसके ऊपर लगी हुई है, तो उसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि Blood Pressure क्या होता है। तो बिल्कुल सही आपने जाना, मैं आज इसी Blood Pressure के बारे में बताने जा रहा हूँ। कल मैंने आप लोगों को बताया कि कैसे आप Blood Pressure मेज़र करेंगे। तो कल का जो हमारा हम लोगों का टॉपिक था वो था how to measuring the blood pressure. तो आज जो हम पढ़ेंगे कि Blood Pressure होता क्या है। तो चलिए हम सबसे पहले Blood Pressure के बारे में जान लेते हैं, फिर बाद में हम इसकी नॉर्मल वैल्यू की बात करेंगे। तो स्टूडेंट्स, अब आपको लेके चलता हूँ कि what is blood pressure. The heart supplies the organ and tissue of the body with blood. जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि हार्ट जो है हर एक ऑर्गन टिश्यू को ब्लड सप्लाई करता है। With every beat it pumps blood into the large blood vessels of the circulatory system. और जो है उसके हार्ट के धड़कने से आपका जो ब्लड पंप होता है वो हर एक बड़ी-बड़ी जो वेसल्स होती हैं उस वहाँ पहुँचता है, उसे हम लोग सर्कुलेटरी सिस्टम कहते हैं। As the blood moves around the body, और इसी तरह से ये पूरे शरीर में चक्र लगाता है। It puts pressure on the wall of the vessels, और इसी तरह वो हर एक वेसल्स के दीवार तक पहुंचता है। Blood pressure reading are made up of two values, और इसी तरह ये जो भी वर्क हार्ट करता है पंप करने का या एक ब्लड को दूसरी जगह पहुंचाने का, या कह लीजिए कि टिश्यू या, अ, टिश्यू के अलावा जैसे अभी हमने पढ़ा कि ये टिश्यू और ऑर्गन तक ये ब्लड को ब्लड की सप्लाई पहुंचाता है। तो इस चीज़ को हम दो रीडिंग्स में पढ़ते हैं और उसी को हम ब्लड प्रेशर्स कहते हैं। और ये दो जो दो रीडिंग होती है वो हम बात करेंगे, जैसे कि आप लोग देखेंगे अभी एक रीडिंग के बारे में, फिर बाद में मैं सेकंड जो दूसरी रीडिंग होती है उसके बारे में आपको बताऊंगा। तो आप लोग चलिए देखिए, सबसे पहले Systolic Blood Pressure, ये पहली रीडिंग होती है। Is the pressure when the heart beats while the heart muscle is contracting and pumping oxygen rich blood. जो Systolic Blood Pressure होता है, इस Blood Pressure में ये पहली रीडिंग में हम ये जानते हैं कि ये जो होता है वो हार्ट के धड़कने से जब मसल्स जो है कॉन्ट्रैक्शन होती हैं या कॉन्ट्रैक्टिंग होती हैं, सिकुड़ती हैं, तो उनके ज़रिए ऑक्सीजन वाला जो ब्लड होता है, ये या कहिए कि शुद्ध प्यूरीफाई ब्लड होता है, वो पंप करता है। तो ये जो Systolic Blood Pressure होता है उसके बारे में आप जान चुके हैं कि ये प्यूरिफिकेशन वाला होता है, और जो प्यूरिफिकेशन ब्लड की रीडिंग होती है उसे हम लोग Systolic Blood Pressure कहते हैं। तो स्टूडेंट्स, अभी तक आपने Blood Pressure की डेफिनेशन देखी कि हार्ट जिस तरह से ब्लड को पंप करता है और अलग-अलग ऑर्गन्स और टिश्यू तक पहुंचाता है, वेसल से होते हुए ब्लड गुजरते हैं, ब्लड गुजरता है और इस तरह से वो पूरे बॉडी में चक्र लगाता है। और उसमें जो Systolic Blood Pressure होता है वो होता है कि वो प्यूरिफिकेशन वाला ब्लड जो होता है उसे सिस्टोलिक ब्लड में, Blood Pressure में काउंट किया जाता है, उसकी रीडिंग को Systolic Blood Pressure कहा जाता है। तो स्टूडेंट्स, अगर मैं दूसरे Blood Pressure रीडिंग की बात करूं तो उसे हम कहते हैं कि आपके सामने ये डायग्राम और सॉरी ये पिक आएगी, उसमें देखिए कि हम जो दूसरी रीडिंग की बात कर रहे हैं वो होती है Diastolic Blood Pressure. तो Diastolic Blood Pressure क्या होता है आप लोगों में से कुछ बच्चे समझ गए होंगे। Is the pressure on the blood vessels when the heart muscles relaxation, वहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन हो रहा था और यहाँ पे हार्ट जो मसल्स होता है वो रिलैक्स हो जाता है, अपनी पहली पोजीशन पर आ जाता है। The diastolic pressure is always lower than the systolic pressure, और जो Diastolic प्रेशर होता है वो सिस्टोलिक के नीचे लिखा जाता है। Diastolic प्रेशर जो होता है वो Systolic प्रेशर के नीचे लिखा जाता है और इसे ही हम लोग Diastolic प्रेशर कहते हैं। तो स्टूडेंट्स, दूसरी तरफ अगर हम देखें, blood pressure is measured in units, और ये जो Blood Pressure होता है वो यूनिट के आधार पर देखा जाता है। ऑफ मिलीमीटर ऑफ मरकरी, यानी कि एम एम एच जी में इसकी यूनिट काउंट की जाती है। The reading are always given in pairs, और ये जो है जोड़ों के आधार पर देखा जाता है। विद द अपर, ऊपर वाले को Systolic कहा जाता है, वैल्यू फर्स्ट जो कि पहली वैल्यू होती है, followed by the lower diastolic value, और जो नीचे वाली वैल्यू होती है उसे Diastolic कहा जाता है। स्टूडेंट, यहाँ पर मैं एक आपको बात बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है Diastolic और Systolic में कंफ्यूज हो जाते हैं, और ज़्यादातर जो प्रैक्टिकल में क्वेश्चंस आते हैं वो बीपी में से Systolic और Diastolic में ही पजल करते हैं। तो आप लोग Diastolic और Systolic को अच्छी तरह से समझें। जैसे कि मैंने आपको बताया कि Diastolic जो होता है वो मसल्स को रिलैक्सेशन की कंडीशन में जब करता है तो वो Diastolic रीडिंग होती है, और Systolic की अगर मैं बात करूं तो Systolic में आपने अभी पढ़ा कि वहाँ पर जो होता है वो हार्ट जो मसल्स होता है वो कॉन्ट्रैक्शन की, कॉन्ट्रैक्शन की जो गति कॉन्ट्रैक्शन में आ जाता है, पोजीशन उसकी कॉन्ट्रैक्शन की हो जाती है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये what is blood pressure के बारे में आपको कंफर्म हुआ होगा, Blood Pressure आप लोगों को समझ में आया होगा। तो चलिए, यही आज हम लोगों का टॉपिक था और ये हमारी वीडियो थी।
उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी और आप सभी लोग अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नीचे वीडियो के नीचे दिखाए जा रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें जो न्यू विजिट करने वाले स्टूडेंट्स हैं। और मैं इसी तरह की वीडियोस जो है स्टडी बेस्ड वीडियो अपलोड करता रहता हूं और सब्सक्राइब करने से वो अपलोड वीडियो जो होती हैं जो मैं आगे डालूँगा वो आपको सबसे पहले आप तक पहुंच जाएंगी और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लेना। और फिर मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट नॉलेज के साथ। तब तक के लिए thank you, take care, have a nice day, bye bye students.